गाइज, आज हम बात करने वाले हैं पिंडर नदी की। पिंडर नदी गंगा की सहायक पांच नदियों में से एक है। यदि कहा जाए कि पांच सहायक नदियां कौन सी होंगी तो आपकी अलकनंदा नदी हो जाएगी, धौली गंगा हो जाएगी, नंदाकिनी हो जाएगी, मंदाकिनी हो जाएगी और इसके साथ साथ पिंडर नदी हो जाएगी। और यही जो नदियां हैं ये बनाती हैं पंचप्रयाग को। तो पंचप्रयाग हमारे लिए तीर्थ की दृष्टि से इम्पॉर्टेंट हैं। और यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि चूंकि यह पिंडर नदी गंगा के सिस्टम से जुड़ी हुई है और गंगा को जल प्रदान कर रही है, तो यह नदी अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाती है। फ्रेंड्स, आज हम इसका व्यापक अध्ययन करने वाले हैं, तो आइए हम लोग प्रारंभ करते हैं इसका व्यापक अध्ययन। देखिए, यह जो नदी है, यह सबसे पहले आप इसको समझिए कि यह एक नदी बनी हुई है यहाँ तक। ये पिंडारी ग्लेशियर है और यह है आपका कर्णप्रयाग है। इनके बीच में इस नदी का बहाव होता है। अब देखते हैं कि यह जो डॉटेड लाइन बनी हुई है, ये डॉटेड लाइन बता रही हैं कि यहाँ पर आपका पिथौरागढ़ जिला पड़ता है, यहाँ पर आपका चमोली जिला पड़ता है और नीचे आपका bageshwar jila पड़ता है। और यह डिवाइडेशन केवल और केवल पीक्स को समझाने के लिए किया गया है। हम लोग देखेंगे कि नदी का उद्गम हो रहा है पिंडारी ग्लेशियर से। कहाँ से उद्गम हो रहा है? पिंडारी ग्लेशियर से। पिंडारी ग्लेशियर पड़ता है आपका bageshwar jila में। कहाँ पड़ेगा? बागेश्वर जिले में। दूसरी बात क्या है, यह नंदा खाट और नंदा कोट, यह जो चोटियां हैं इनके मध्य पड़ता है। तो यहाँ से यह भी समझ में आया कि नंदा खाट और नंदा कोट के मध्य पड़ेगा। तो यह ग्लेशियर एक बड़ा भूभाग होता है, कोई पॉइंट नहीं होता, बल्कि एक बड़े भूभाग पर बर्फ जमी होती है। तो इसलिए यह ग्लेशियर काफ़ी हद तक पिथौरागढ़ जिले में और इसके साथ साथ काफ़ी हद तक बागेश्वर जिले में फैला हुआ है दोस्तों। अब देखते हैं कि यहाँ से नदी निकल रही है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये नंदा खाट भी पड़ता है और ये नंदा कोट भी पड़ता है। तो इनके बीचों बीच से यह नदी बहने लगती है और यह पहाड़ी क्षेत्रों में बहती है यह नदी, चूँकि वहाँ पहाड़ हैं पूरे के पूरे, तो इसलिए पहाड़ी क्षेत्रों से बहती हुई आगे जाती है। अब देखिए कि यह bageshwar jila से बहती बहती यहाँ पर इसमें एक नदी आके मिलेगी जो कि राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी होगी, तो इसे काली गंगा कहते हैं। अब यहाँ से एक कंफ्यूजन उत्पन्न हो सकता है कि काली नदी और काली गंगा नदी, तो यह बेसिकली काली गंगा नदी है, यह काली नदी नहीं है। दूसरी बात, यहाँ से कुछ आगे आने पर एक नदी मिलेगी जिसे आप प्राणमती नदी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? प्राणमती नदी कहते हैं। अब इस नदी की कुछ विशेषताएं जानते हैं। देखिए, ये जो प्राणमती नदी है यह इसका बेसिन बनता है एक। क्या बनता है? बेसिन। मतलब है कि नदी अपने जिस क्षेत्र में बहाव कर रही है उसे आप बेसिन कहने वाले हैं। तो बेसिन का जो एक क्षेत्र है वो कितना है, या कह सकते हैं कितने डिग्री से कितने डिग्री तक है। तो यदि नॉर्थ की बात करते हैं, अक्षांशों की बात करते हैं, तो यह 30 डिग्री 5 मिनट से 30 डिग्री 13 मिनट तक नॉर्थ में है। और इसके बाद इसका देशांतरीय विस्तार अगर हम देखें तो ये उन्यासी डिग्री उनतीस मिनट से उन्यासी डिग्री सैंतीस मिनट ईस्ट में है, यानी पूर्व में है। इसके बीच में यह जो आपको ये निर्देशांक दिए हुए हैं, इनके बीच ही पड़ता है प्राणमती नदी का बेसिन। अब देखिए कि इसका जो यह पूरा का पूरा यह बेसिन बनेगा तो इसका एरिया होगा 94 किलोमीटर स्क्वायर। और इसके साथ साथ हमने पहले भी बात की है कि यह प्राणमती नदी राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक से मिल रही है, नदी का बहाव इस दिशा में है, तो इसका मतलब है कि यह राइट बैंक है और यह नीचे का लेफ्ट बैंक है, तो यह प्राणमती नदी राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी है। अब देखिए दोस्तों कि यहाँ से कुछ आगे आने पर एक नदी मिलेगी जिसे आप आटा गाद नदी कहते हो। अब बहुत बार हमें गाद शब्द मिल जाता है, गाद नदियों के पीछे भी लगा रहता है, जो बहुत ही छोटी नदियां होती हैं उनके लिए गाद शब्द का यूज किया जा रहा है। तो यह गाद है एक प्रकार का, तो यह नदी भी आपकी राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी। अब देखते हैं इसका भी विवरण क्या होगा। यह जो भी बेसिन बनाती है यह नदी, यह बेसिन आपका 119 किलोमीटर स्क्वायर का हो जाता है। अब इस बेसिन की निर्देशांक देखें तो यह 30 डिग्री 5 मिनट 28 सेकंड से 30 degree 13 minute 45 second north latitude पर पड़ता है, यानी नॉर्थ अक्षांशों के बीच पड़ रहा है यह क्षेत्र। मान लीजिए ये एक यह हो गया आपका लेटीट्यूड और दूसरा 30 डिग्री 13 मिनट का लेटीट्यूड हो गया, तो यह हो गया, तो इनके और इनके बीच पड़ने वाला है। अब देखिए ये उन्यासी डिग्री 6 मिनट 27 सेकंड से उन्यासी डिग्री 15 मिनट 40 सेकंड ईस्ट में पड़ता है। तो यहाँ से हम अब देशांतरीय विस्तार देखेंगे, 79 6 मिनट और इसके साथ साथ 27 सेकंड, तो एक देशांतर यह हो गया। और इसके आगे जाकर 79 डिग्री 15 मिनट 40 सेकंड, 40 सेकंड का एक एक देशांतर आपका यह बन जाता है। तो इसके बीच में यह जो क्षेत्र बन रहा है यही इस नदी का बेसिन होगा। तो ये बेसिन आपका 119 किलोमीटर स्क्वायर का है दोस्तों।
अब देखिए कि ये जो आटागाद है ये मिलती है किस डिस्ट्रिक्ट में, चमोली जिले में। तो यहाँ से चमोली जिले में मिलती है। तो हम लोग बॉर्डर अगर बनाते हैं तो ये बेसिकली चमोली जिले में मिलने वाली नदी है। तो यहाँ से हमने यह जान लिया कि इसमें तीन सहायक नदियां मिल रही हैं, काली गंगा, प्राणमती नदी, आटागाद नदी, और तीनों की तीनों आपकी राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी हैं दोस्तों। अब देखते हैं कुछ अन्य विशेषताएं क्या हैं। अन्य विशेषताएं रहेंगी कि हम लोग बात करने वाले हैं अब नंदा कोट की, नंदा कोट के बाद नंदा खाट की, नंदा खाट के बाद कुछ मात्रा में इनकी भी हम लोग बात करेंगे। तो देखिए ये जो नंदा कोट है यह पड़ता है पिथौरागढ़ जिले में, और पिथौरागढ़ जिला, चमोली जिला, बागेश्वर जिला, ये तीनों की तीनों जिले आते हैं नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व में। तो इसका मतलब है कि यह जो नंदा कोट होगा यह आपका नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत भी आ जाएगा। अब देखिए कि यह जो नंदा कोट है यह पड़ता है पिंडारी ग्लेशियर के राइट में। एक चीज ये भी हमें पता चलती है, पिंडारी ग्लेशियर यहाँ पर है और यह इसके राइट में पड़ रहा है। फिर देखते हैं कि नंदा कोट में प्रथम आरोहण किसने किया था, तो वो थे आपके जापानी, मतलब जापानी व्यक्ति थे एक याइची होता। तो याइची होता द्वारा यहाँ पर प्रथम बार आरोहण किया गया था दोस्तों। अब इसके बाद हम देखेंगे कि यहाँ पर जो अगली चोटी पड़ रही है और ये पड़ रही है पिंडारी ग्लेशियर के लेफ्ट में, तो इसको हम पिंडारी ग्लेशियर के लेफ्ट की लोकेशन मानकर चलेंगे। और यह जिला कौन सा होगा, तो यह जिला इसका होगा bageshwar jila. तो बागेश्वर जिले में आपकी नंदा खाट नाम की एक चोटी पड़ती है। अब देखिए कि यह बागेश्वर जिला में अवस्थित है, यह हमने जान लिया। अब देखिए कि हमें यहाँ से दो चीज़ें समझनी होंगी। सबसे पहले आप मानिए कि यह जो पीक बनी हुई हैं, जितनी भी हैं, एक दो तीन चार, ऐसी जो पीक हैं यह सबकी सब आपस में ग्लेशियर द्वारा कनेक्टेड हैं, या कहें कि ग्लेशियर हैं आपस में ये सब, और यह सब की सब आपस में जुड़ी हुई हैं। और यहाँ पर कोई उद्गम नदी का यहाँ से हो रहा है तो किसी नदी का उद्गम दूसरी जगह से हो जाता है। फर्क केवल इतना पड़ता है बस कि यहाँ से अगर किसी नदी का उद्गम होगा तो वह आपका ऐसे बहेगी, जो दूसरी नदी हो रही है वो आपकी ऐसे बहेगी। तो यानी नदियां बेसिकली कुछ कुछ दूरी पर समांतर रूप में बह रही हैं, समांतर रूप में बहेंगी ये नदियां। अब देखेंगे अगर हम लोग कि हम लोग बात करें तो यहाँ से निकलने वाली नदी की कल हमने बात की थी, नंदा देवी चोटी के ऊपर से और नंदा देवी चोटी के नीचे से जो नदी निकल रही थी उसकी कल हमने बात कर ली थी और वह नदी थी आपकी धौली गंगा रिवर। तो धौली गंगा रिवर की हमने बात की। फिर इसके थोड़ा सा नीचे हम जाएंगे तो यहाँ पर जो दूसरा क्षेत्र पड़ेगा नंदा गुंटी ग्लेशियर, तो यहाँ से जो नदी निकलने वाली है वो नदी है आपकी नंदाकिनी। और फिर देखिए कि यहाँ से जो नदी निकल रही है वो है आपकी पिंडर नदी। तो ये सबकी सब नदियां समांतर रूप से बह रही हैं और कुछ कुछ डिस्टेंस पर बह रही हैं। अब देखिए कि अगली बात क्या करने वाले हैं कि यह जो नंदा खाट है इस पर प्रथम आरोहण किया था 1931 में ह्यूज रटलेज और इसके साथ साथ पीएन चौधरी, इन दो व्यक्तियों ने 1931 में प्रथम बार इस चोटी पर आरोहण किया था। दोस्तों थोड़ा सा नंदा कोट के विषय में भी और जान लेते हैं कि यह जो चोटी है आपकी नंदा कोट, ये लगभग नंदा देवी से 15 किलोमीटर की डिस्टेंस पर है। तो अब आपको थोड़ा सा अंदाजा लग रहा होगा कि बस ये 10 से 15 किलोमीटर की डिस्टेंस पर समांतर रूप से कुछ नदियां बह रही हैं। हमने यहां तक जान लिया है। अब हम लोगों को जानना है कर्णप्रयाग के बारे में। तो कर्णप्रयाग आपका पड़ता है चमोली जिले में, चमोली जिले में पड़ता है। दूसरी बात क्या जानेंगे कि यहाँ पर दो नदियों का संगम हो रहा है, एक आपकी अलकनंदा नदी होगी, अलकनंदा होगी, और इसके साथ साथ दूसरी होगी पिंडर नदी। इन दो नदियों का उद्गम हुआ। ये दोस्तों ये जो कर्णप्रयाग नाम है आपका, यह पड़ा हुआ है पिंडर नदी जो है आपकी, उसको कर्ण गंगा के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो कभी-कभी हम इसको पिंडर गंगा भी बोल देते हैं। तो यह कर्ण गंगा के नाम पर ही यहाँ पर इस स्थान का नाम कर्णप्रयाग पड़ा है, कर्णप्रयाग पड़ा है। दोस्तों यह जो कर्णप्रयाग है यह एक प्रकार का कस्बा है और कस्बा होने के साथ साथ यह नगर पंचायत भी है। और यह दोनों मतलब कह सकते हैं कि यह कर्णप्रयाग चमोली जिले में पड़ता है आपका। तो यहाँ पे इस प्रकार से इसका नामकरण होता है और यह कर्णप्रयाग हमारे पंचप्रयाग में से एक हो जाता है। पंचप्रयाग कौन-कौन से थे? विष्णु प्रयाग, विष्णु प्रयाग के बाद नंद प्रयाग, नंद प्रयाग के बाद आप कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग के बाद आप देखिए रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग के बाद देवप्रयाग। तो ऐसे पांच प्रयाग में से यह एक है। तो आज हमने बात कर ली है पिंडर नदी के बारे में।
हमने यहाँ तक बात कर ली, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन इनका भी। तो देखिए, हमने कल के लेक्चर में बात की थी कि नंदा देवी चोटी आपकी पड़ रही है चमोली जिले में। वहाँ पे पास में ही लगभग मान लीजिए कि 8 से 10 किलोमीटर की डिस्टेंस पर एक त्रिशूल पर्वत पड़ता है। त्रिशूल पर्वत के पास ही नंदा घुंटी ग्लेशियर पड़ता है और यहाँ देखेंगे तो मृगथुनी ग्लेशियर पड़ता है और इसी नंदा घुंटी ग्लेशियर से नंदाकिनी नदी आपकी निकलती है। तो हमने जाना कि त्रिशूल पर्वत, नंदा देवी, नंदा कोट और नंदा खाट, यह चारों के चारों उत्तराखंड में पड़ रहे हैं। अब हम लोग थोड़ा सा कुछ क्वेश्चंस के विषय में डिस्कशन कर लें कि जो सिंपल से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे तो वह कौन से होंगे। पहला क्वेश्चन रहेगा कि पिंडर गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है या पिंडर नदी का उद्गम कहाँ से होता है। तो इसका आंसर रहेगा पिंडारी ग्लेशियर से। पिंडारी ग्लेशियर पड़ता कहाँ है? bageshwar jila में पड़ता है। bageshwar jila कहाँ है? उत्तराखंड में है। bageshwar jila नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंतर्गत आता है। आगे बात करेंगे कि नंदा देवी चोटी कहाँ पड़ती है, तो आप कहेंगे यह चमोली जिले में पड़ती है। फिर बात करेंगे त्रिशूल पर्वत कहाँ पड़ता है, तो आप कहेंगे यह भी चमोली जिले में पड़ता है। फिर चौथा क्वेश्चन क्या रहने वाला है आपका कि इसकी सहायक नदियां चुनिए। तो सहायक नदियां आपकी होंगी काली गंगा, प्राणमती, आटागाद। हम एक बार फिर से बताना चाहेंगे कि यह काली गंगा है, काली नदी नहीं है। तो यहाँ से यह चीज़ हमको क्लियर हो जाती है। अब देखिए कि और क्या क्वेश्चन बनेगा, तो ये बनेगा आपके कर्णप्रयाग से। कर्णप्रयाग इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि किस तीर्थ पर या किस स्थान पर पिंडर नदी अलकनंदा नदी में मिलती है, तो आप कहेंगे यह कर्णप्रयाग नामक स्थान पर मिलती है। और यहाँ पर एक प्रयाग है, या कहें कि जैसे आप देखते होंगे कि विभिन्न नदियों में जहाँ पर पवित्र नदियाँ मिल रही हैं वहाँ पर प्रयाग नाम आप दे रहे हैं। तो यह तीर्थ में भी गिना जाता है और किनका तीर्थ है, तो यह बेसिकली हिंदू धर्म से रिलेट करता है। और जो भी यात्री बद्रीनाथ जाते हैं तो एक स्टॉपेज यहाँ पर भी लेते हैं। तो यहाँ तक हमने क्वेश्चन डिस्कस किया। अब देखेंगे कि थोड़े से क्वेश्चन बन सकते हैं आपको थोड़ा सा परेशान करने के लिए कि लेफ्ट बैंक और राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी पर आधारित। तो अगर देखें कि क्वेश्चन किस प्रकार से बन सकते हैं, किन्हीं अन्य नदियों के नाम भी दिए जा सकते हैं जो कि राइट बैंक से जुड़ रही होंगी किसी नदी में, और इसके साथ साथ इन नदियों के नाम भी दिए जा सकते हैं और आप उनमें समानता किस प्रकार खोजते हो तो यह आपको ज्ञात होना चाहिए कि यहाँ पर तो ये इसकी राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी हैं और अन्य नदियाँ जो देखेंगे तो वो किस नदी की राइट बैंक की ट्रिब्यूटरी होंगी और दोनों को कंपैरिजन करते हुए आप लोग अध्ययन करेंगे। हमने यहाँ तक जान लिया। तो दोस्तों आज हमने पूरी की पूरी पिंडर नदी को कंप्लीट कर दिया है और कल हम एक नई नदी के विषय में बात करेंगे। और तब तक के लिए आप योग इंस्टीट्यूट के चैनल को लाइक करते चलें, शेयर करते चलें, कमेंट करते चलें और मैं आपको एक बेहतर सामग्री देने का प्रयास करूंगा और संस्थान आपके भविष्य के लिए पूरे के पूरे प्रयत्न के साथ तत्पर है। और हम लोग एक बार फिर से आने वाले समय में कुछ कोर्स लॉन्च करने वाले हैं और उन कोर्स पर आधारित अध्ययन किया जाएगा दोस्तों।